जैसियारा, सब सुख लहे तुम्हारी सर्णा, तुम रक्षक का हुग डड़ा हरुमान चालिसा में गोस्वामी तुलसी दासजी ने जो एक पंक्ती लिखी है कि नासे रोग हरे सब बीड़ा, जपत निरंतर हनुमत बीड़ा यानि जो लोग हनुमान ची का निरंतर जब करते हैं, तो नासे रोग हर प्रकार के रोग और शोकों का नाश हो जाता है किसी प्रकार के कोई पीड़ा नहीं रहती और जीवन में सुक संब्रिध ही आती है हर प्रकार की पीड़ा खत्म हो जाती है कई तरह की पीड़ाय होती है लेत्ती के जीवन में उस सब खत्म हो जाता है लेकिन शर्त यह है कि जपत निरंतर हनुमत वीरा आम तोर पे एक सुभाविक साब प्रश्ण उठता है कि आखिर ये जपत निरंतर हनुमत वीरा कैसे हो सकता है काफी लोग इस प्रश्ण को रखते हैं कई बार कुछ लोगों से मलकात होती है तो इस जी ग्यासा को रखते भी है कि हनुमान जी तो सभी रोग शोकों का नाश कर देंगे लेकिन उनका निरंतर जब कैसे हो सकता है हम लोग तो सांसारिक लोग है जिस वक्त हम अपने पूजा ग्रिह में होते हैं मंदिरों में होते हैं या हनुमान जी से समंधित कोई चर्चा चलती है हनुमान जी का हम ये जो वीडियो देख रहे हैं जब हनुमान जी के हम बाते सुन रहे हैं, तब तक तो ठीक है, हनुमान जी हमारे चिंतन में है, उनका भीतर ही भीतर जब चल रहा है, जपत निरंतर हनुमत वीरा ये हो रहा है। रहीम ने कहा है कि अब रहीम मुश्किल भयों, तेरहे दो काम, साचे से तो जग नहीं, और जूटे मिले न राम। बड़े मुश्किल इस्तती है। जो भी निरंतर हनुमान जी का जब करेगा, उसके चिंतन में हनुमान जी रहेंगे, उसके सभी कारे हनुमान जी स्वेम संभाल लेंगे। ये संतों का नुभा हुए, बहुत सारे ऐसे संते हैं, जो कहते हैं कि उनका सारा कारे तो हनुमान जी संभालते हैं, सब करते हैं। ये संतों का निजनभा हुए लेकिन ये होगा कैसे इसको लेकर बहुत सारे जिग्यासाइं समय समय पे आती है कि क्या ये बिवहारिक है कि हम निरंतर हनुमान जी का जब करते रह सकते है इस पे काफी कुछ विचार विमर्श करने के बाद जो बाते स्पष्ट हुई वो ये हुई कि मुश्किल स्थती तब आती है हमें तब लगता है कि हमेशा हम हनुमान जी का जब नहीं कर सकते जब हम हनुमान जी को अपने से प्रिथक मानते है अलग मानते है जब हम इश्वर को खुद से प्रिथक मानते है गोस्वामित उसी दास्जी ने कहा है कि सिये राम मैं सब जग जानी ये जो पूरा संसार है उन्ही भगवान राम और सिया की प्रतिक्रिती है हर जगह राम और सिया ही है भगवान शियू के बारे में कहा जाता है ये जो पूरा संसार है शियू मैं है शियू के सिवाए दूसरा कुछ भी नहीं राम के सिवाए दूसरा कुछ भी नहीं मुश्किल सित् пару आती है जब हम प्रिथक करके देखना शुरू करते हैं कि हम मंदिर गए हम मंदिर में इस طرف खरे हैं हरुआनजी सामने खरे हैं ये दो हैं आगे हनुमान जी हैं एक हम है जब ये प्रिथकता का बोध होता है तब फिर जबत दिरंतर हनुमत बीरा में मुश्किल आने लगती है फिर हमेशा जब में दिक्कत होने लगेगी इसका निदान बताया है आदिशंक्राचारी जी ने आदिशंक्राचारी जी इसका निदान करते हुए कहते हैं संसारिक लोगों के लिए कि ये तो बड़ा सरल है हम लोगों ने इसे कठिन मान लिया है ये बहुत सरल है, कहते है आदिश शंकराचार जी भगवान इश्यू से कि आत्मा त्वम गिरिजाम मतिम, सहचरा प्राण, शरीरम ग्रिहम, पूजाम ते विश्यो पिभोगे रचना, निद्रा समाह देस्तिता, संचार पद्यो, प्रदक्षिना विधी, अस्त्रो तानी आदिश शंकराचार जी भगवान श्यू से कहते हैं कि हे श्यू, जब पूरा संसार श्यू में है, जब पूरा संसार राम में है, तो मैं अलग कहां, मैं प्रिथक कहां, मेरी जो आत्मा है, वो आप है, हे श्यू, आप मेरी आत्मा है, गिर्जा मति, जो गिर्जा है, जो मा पारवती है वो मेरी मती है वो मेरी बुद्धी है आपके जो गण है आपके जो गण है वो मेरे प्राण है शरीरम ग्रिहम हेशिव यह जो मेरा शरीर है यही आपका घर है यही आपका मंदिर है मंदिर कहीं और नहीं यही जो मेरा शरीर है यही तो आपका मंदिर है और तमाम जो तमाम तरह की वस्तुएं हमारे इर्द गिर्द रहती हैं वो भोग के लिए यही आपके पूजन की इस तो सामगरी है। मैं जब निद्रा में जाता हूँ मैं मुझे जब नेन दाती है यही आपकी समाधी है भगवान शियू। मेरे पास इतना समय कहा कि मैं आपके मंदिर आ सकूँ मैं आपके निरंदर अलग हटके जब कर सकूँ। यह तो इसी क्रिया कलाप में जिस जीवन को हम जी रहे हैं इसी में यह सारी पूजा चलती रहेगी। मैं जब निदरा के अवस्था में होता हूँ यही आपकी समाधी है। मेरे पाओं जब चलते फिरते हैं अपने कारे अस्थल तक जाते हैं खेत खलिहानों तक जाते हैं ब्यपार अस्थल तक जाते हैं। आफिस में दफ्तरों से लोट कर जब हम घर आते हैं, यह जो आना जाना चलता रहता है, यही आपकी परिक्रमा है, यही आपकी प्रदक्षिना है, और जो कुछ भी मैं अपने बंधू बंधों से बात करता हूं, अपने भाई बहनों से, अपने माता पिता से, अपने पत्नी स बच्चों से जो कुछ भी में बाते करता हूँ यही आपका श्लोख है यही आपका मंत्र है मैं मुंघ से निकला हूआ हरशब्द आप अहीं को समधिति है शियो siyo अलग कुछ भी नहीं, दोसरा कुछ भी नहीं इस संसार का जो भी मैं कारे कर रहा हूँ इस शियोमे संसार में वो सब आपकी ही पूजा है ऐसा जानकर आप मुस्वर प्रसन्न हो जाएए यही जपत निरंतर हनुमत वीरा है चुकि हम प्रिथक मान के चलते हैं उसमें सनमार्ग से हटने का फिर सवाल ही पैदा नहीं होता फिर आप देखेंगे कि निरंतर आप जो कारे अभी आपको लगता है कि आप खुद के लिए कारे करते हैं, अपने लिए कारे करते हैं भगवान कृष्ण ने स्वेम कहा है कि जो अपने सभी कर्मों को कारियों को मुझ को समर्पित कर देता है वो फिर तमाम तरह के दुश्चिंताओं से मुक्त हो जाता है तमाम तरह के जो उसको कर्म फल है वो बांधते नहीं है वो कर्म फल में बांधता नहीं है और यही बात आदिशंक्राचारे भी कर रहे है जब भगवान शिव की वारातना कर रहे है और यही बातें गुस्वामे तुस्य दासी भी कर रहे है कि जपत निरंतर हनुमत बीरा ना से रोग हरे सब पीड़ा जपत निरंतर हनुमत बीरा जब हर शण हमारे मुख से निकला पूरी शब्द जब हनुमान जी के अराधना बन जाएगा चुकि जो संसारी का आउशकता हैं हम उसी की पूर्ती में तो लगे हैं उसी कारे में लगे हैं चुकि जो साधु सन्यासी हैं जो नियंदर पूजा पाठ में लगे रहते हैं उनकी बात अलग है लेकिन जो लोग संसार में हैं जो संसारी कारियों में जिनको प्रवृत होना पड़ता है तमाम तरह की माया प्रपंचों के बीच में रहना पड़ता है उनकी मती अगर गिरजा मती हो जाएगी याने कि माप पार्वती जिनके बुध्धी बन जाएगी जो सनमार्ग पे चलने लगेंगे इस भाती वो अपना कर्म करेंगे कर्तब्बे करेंगे तो यही तो भगवान शिव की पूजा है यह आदी शंग्राचारे इसको बड़े ही सुलब करके बड़े ही आसान शब्दों में समझा रहे हैं इसलिए हनुमान जी काभी निरंतर जब चल सकता है चिंतन चल सकता है आप हनुमान जी को प्रिठक करके न माने हनुमान जी के हैं प्रेणा से सब होता है हनुमान जी के क्रिपा से सब संभा होता है हर कदम जो हमारा उठता है वो हनुमान जी के लिए ही उठता है और इसी भाव को गुस्वामित उसी दासी ने जपत निरंतर हनुमत बीरा ऐसा कहा है तो जिनके मन में भी निरंतर हनुमत नाम चलते रहता है इस भाती इस भाव से इस संसार को देखते हैं इस भाव से इस संसार के कारियों का निश्पादन करते हैं उनके लिए फिर अलग से किसे जब क्या उशक्ता नहीं होती वो तो हम सुभा स्नानादी क्रिया से निब्रित होकर के धूब बाती दिखा करके एक नियमों के तहट तो हम हनुमान जी का राधना करते ही है लेकिन ये अराधना तो निरंतर चलती है आप किसी भी कार में हैं आप करके देखिए आप जैसे हनुमान जी से एक अकारिता स्थापित करेंगे उनसे प्रार्थना करेंगे कि हम उनसे अलग कहा सोई जाने उँ जही देई जनाई जाने कि आपको वही जान सकता है जिसको आप जनाना चाहते हैं और जानत तुम्हें तुम्हें ही हुई जाई और जो आपको जान जाता है वो आप जैसा ही हो जाता है ऐसा गुसामित उसी दासे ने लिखा है तो जपत निरंतर हनुमत वीरा आप कर सकते हैं हमेशा अगर इस भाव से हनुमान जी का आप सुमिरन करें चुकि हनुमान जी पर की इस्तिती बनाएंगे आपको ऐसा सनमार्क दिखाएंगे कि इन तमाम परपंचों से वो आपको खुद को आपको अलग तो रखेंगे ही तमाम तरह की परिशानियों से भी आपको दूर रखेंगे और आपके जीवन में सब सुगम कर देंगे इसलिए गुश्वामी जी के ज सान हो जाएगा रोग शोग ब्याधियां सब दूर हो जाएगे जैसे आराम